Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, देवभूमि परिवार के सभी सदस्यों को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। उसके साथ ही देखिए एक notification है, Delhi Police का notification जो कि एसएससी ने रिलीज़ किया है दोस्तों। ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी S S C dot N I C dot in, ठीक है। तो Delhi Police में 5000 से अधिक यहाँ पे कांस्टेबल की पोस्ट आई है दोस्तों। तो क्या क्या इसमें महत्वपूर्ण बातें हैं वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। इस पीडीएफ को मैं अपने फ्री टेलीग्राम वाले चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो इसको ज़रूर भरिएगा। डेट्स जो हैं देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन की, तो आप 1 अगस्त से शुरू हो चुका है लिंक और 7 सितंबर तक आप इसको भर सकते हैं, ठीक है। 7 सितंबर इसकी लास्ट डेट है दोस्तों, और इसके बाद जो हम पेमेंट कर सकते हैं वो 9 सितंबर तक कर सकते हैं, ओके। और date of computer based exam होगा इसमें, पहले पहले इसमें रिटन एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड, ठीक है। उसके बाद सीबीटी के बाद इसमें फिजिकल होता है और फिर मेडिकल होता है, ओके। तो 27 से लेकर 14/12 दिया गया है इसमें, 27 नवंबर से लेकर 14 दिसंबर तक, यानी कि इस तिथि में एग्ज़ाम प्रस्तावित है, ओके गाइस। तो बाकी आपको बताया देखिए Delhi Police कांस्टेबल, इसका जो पे स्केल है वो लेवल 3 का है, ठीक है। तो 21,700 से उनहत्तर हज़ार सौ, ठीक है। सेम लाइक जो हमारे यूके पुलिस कांस्टेबल का वही पे लेवल है, लेकिन कुछ भत्ते वगैरह इसमें ज़्यादा मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कांस्टेबल एक्स मेल और कांस्टेबल एक्स मेल, यहाँ पे सभी मेल फीमेल दोनों के लिए भर्ती है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं फीमेल्स के लिए भी काफ़ी पोस्ट हैं। तो कुल मिलाकर 5,846 पोस्टें पर ये भर्ती होनी है दोस्तों, ठीक है। तो 5,846 काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है दोस्तों। एज की मैं बात करता हूँ दोस्तों, देखिए एज इसमें मांगी गई है 18 टू 25, यानी कि मिनिमम आपकी 18 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम 25 ईयर्स होनी चाहिए, ठीक है। और एज काउंटिंग कब होगी, 1 जुलाई 2020 को, यानी कि 1 जुलाई 2020 को आपकी न्यूनतम उम्र 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम उम्र 25 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके साथ साथ देखिए अदर जो कैटेगरीज हैं उनको रिलैक्सेशन मिलेगा एज में, एस सी एस टी को 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का, और अन्य जो हैं स्पोर्ट्समैन वगैरह जिन्होंने स्टेट लेवल या नेशनल लेवल पे खेला, इंटरनेशनल लेवल पे 5 साल का उनको, ठीक है। उसके साथ अन्य भी दिया गया है, देखिए departmental candidate of Delhi police वगैरह जो भी हैं, एक्स सर्विसमैन को, सभी को जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट्स के नॉर्म्स हैं उसके हिसाब से यहाँ पर रिजर्वेशन दिया गया है, ओके। एज का मतलब एज का जो हमारी छूट होती है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन क्या होगी इसकी। तो क्वालिफिकेशन इसमें आपकी दोस्तों 12th पास होनी चाहिए, ठीक है। 10+2 इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है। और यहाँ पर ये भी बोला गया है दोस्तों, ठीक है, sons daughters of serving retired and deceased Delhi police personnel, multitasking staff Delhi and bandsman, police mounted constable, drivers, dispatch riders of Delhi police, ठीक है। तो इन लोगों के लिए देखिए यहाँ पे थोड़ा कम है, ठीक है, relaxable up to 11th passed, मतलब जो ये लोग हैं यहाँ पे 7.1 एंड 7.1.2 में दिया गया है। इतने लोग जो Delhi Police में पहले से कार्यरत हैं उनके जो डिपेंडेंट हैं या जो उनके जो भी काम करें मल्टीटास्किंग या जो भी इन चीज़ों में हैं Delhi Police में पहले से ही, तो उन लोगों के लिए 11th पास किया गया। लेकिन नॉर्मली जो भरेंगे सीधी भर्ती में वो फ्रेश कैंडिडेट 12th पास होनी चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ देखिए Delhi Police के लिए आपके लिए पास एक महत्वपूर्ण चीज़ होनी चाहिए दोस्तों, मेल कैंडिडेट्स जो है उनके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए लाइट मोटर व्हीकल का, ठीक है। साई मोटरसाइकिल या कार का जो बनता है ना बाइक वाला लाइसेंस मीन सिंपली बोले तो वो आपके पास होना चाहिए। Delhi Police में मैंडेटरी है लाइसेंस, अगर लाइसेंस नहीं होगा तो आप नहीं भर पाएंगे इसको, ठीक है, बाहर कर दिया जाएगा। बाकी चीज़ें इसमें देखिए, एनसीसी में भी आपको यहाँ पे बोनस मार्क्स मिले हैं, सी, सी सर्टिफिकेट होगा तो फाइव परसेंट और बी होगा तो थ्री परसेंट एंड ए होगा तो टू परसेंट, ठीक है। बाकी अप्लाई कैसे करना है, S S C dot N I C dot in पर जाना है आपने, यहाँ पे अप्लाई करना है आपने, ठीक है। और बाकी सभी चीज़ें ऑनलाइन भरनी है। फ़ी इसमें रखी गई है मात्र सौ रुपये, तो सौ रुपये फ़ी होती है एसएससी की भर्ती में, आपने देखा होगा अमूमन, ठीक है। एसएससी जीडी जब आप भरते हैं ना, वही सेम चीज़ है। अब बात करें सेंटर्स ऑफ एग्जामिनेशन, तो एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ पे है, सीधे हम उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड को रखा गया नॉर्थ रीजन में दोस्तों, ठीक है। कहाँ पे रखा गया, नॉर्थ रीजन में, एनआर में, ठीक है। तो दिल्ली, राजस्थान और उत्तराखंड आते हैं नॉर्थ रीजन में, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने इसके हिसाब से एग्ज़ाम पॉइंट्स जो होते हैं वो चूज कर सकते हैं, ठीक है, एग्ज़ाम सेंटर। तो हमारे उसमें देहरादून है, देखिए हल्द्वानी है, हरिद्वार, रुड़की, ठीक है, ये चार जगह यहाँ पे आप भर सकते हैं, ठीक है। देहरादून, हल्द्वानी, हरिद्वार, रुड़की, तो यहाँ पे आप भर लीजिएगा सेंटर एग्ज़ाम का, ठीक है। बाकी अन्य चीज़ें दी गई हैं, देखिए इसमें जो पेपर आएगा कंप्यूटर बेस्ड होगा, सीबीटी जैसे रेलवे का होता है। इसमें चार भागों में पेपर डिवाइड रहेगा, ठीक है। सौ मार्क्स का क्वेश्चन होगा, सौ क्वेश्चन होंगे, पचास क्वेश्चन की जीएस आएगी और करंट अफेयर्स आएंगे दोस्तों, जीके और करंट अफेयर्स। पच्चीस नंबर की रीजनिंग आएगी नॉर्मल, और न्यूमेरिक न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगी पंद्रह नंबर की, मतलब गणित आएगी पंद्रह नंबर की, और दस नंबर का कंप्यूटर के जो फंडामेंटल जो चीज़ें होती हैं, M S Excel, M S Word, communication, internet, मतलब कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे दस, ठीक है। नब्बे मिनट यानी कि डेढ़ घंटे का पेपर होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी है, ध्यान रखेंगे। प्रत्येक सही प्रश्न के लिए एक नंबर दिया जाएगा और गलत प्रश्न के लिए उत्तर के लिए पॉइंट टू फाइव काट लिया जाएगा, ओके। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। बाकी सिलेबस भी दिया गया, देखिए जनरल नॉलेज में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग का भी दिया है, सभी चीज़ें दी गई है। फिजिकल भी होगा इसमें, उसके बाद आपका जैसे रिटर्न क्वालिफाई करते हैं तो अगर आपकी एज देखिए जो फिजिकल है, देखिए अप टू थर्टी ईयर्स यानी कि तीस साल तक वाले, अठारह से तीस साल तक के लोगों के लिए सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी, छः मिनट में करनी होगी। लॉन्ग जंप चौदह फीट की होगी और हाई जंप तीन थ्री तीन फीट नौ इंच की होगी, ठीक है, यानी कि हाई जंप तीन फीट नौ इंच यानी कि एक मीटर के आसपास। अगर तीस से चालीस साल वाले इसको अप्लाई करते हैं, ठीक है जी, एज रिलैक्सेशन लेकर, तो उनको सोलह सौ मीटर के लिए सात मिनट मिलेंगे। लॉन्ग जंप में एक फीट कम हो जाएगा और यहाँ पे भी तीन इंच कम हो जाएंगे। चालीस साल से ऊपर वालों को आठ मिनट मिलेंगे, बारह फीट और ये, ठीक है। अलग अलग एज कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग क्राइटेरिया बनाया गया है फिजिकल इसने यहाँ पे टेस्ट का। तो सिंपल ही है फिजिकल, आराम से अमूमन हमारे जो पहाड़ी लड़के होते हैं, जो मेहनत करते हैं, जो रोज़ सुबह दौड़ते हैं, छः मिनट में आराम से सोलह सौ मीटर कर लेते हैं। आर्मी की भर्ती में उनको यही सोलह सौ मीटर तो पाँच मिनट में कर लेते हैं, ठीक है। तो एक मिनट ज़्यादा जो है इसमें तो कर ही लोगे आप। तो बाकी फिजिकल इसमें सेम रहेगा दोस्तों। हाइट की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइट देखिए एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है, ठीक है, वन सेवेंटी है सभी के लिए। लेकिन जो हमारे कुमाऊनी गढ़वाली होते हैं इनको फाइव सेंटीमीटर का एक्सटेंशन मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। फाइव सेंटीमीटर का इनको रिलैक्सेशन मिलेगा, माफ़ कीजिएगा, पाँच सेंटीमीटर की छूट है हिल एरिया वालों को, लेकिन आपका हिल प्रमाण पत्र बना होना चाहिए, ठीक है। बाकी पाँच सेंटीमीटर एस टी कैंडिडेट्स के लिए भी है, बाकी अन्य Delhi Police वालों के लिए भी इसमें और चीज़ें दी गई हैं। और चेस्ट की बात करें दोस्तों तो आपकी चेस्ट का जो होना चाहिए एटी एटी वन सेंटीमीटर होनी चाहिए, चार सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए, केवल बॉयज़ के लिए है, ओके। बाकी हिल एरियाज वालों के लिए पाँच सेंटीमीटर का यहाँ पे आपको फिर से रिलैक्सेशन दिया गया है, ठीक है। आप फीमेल कैंडिडेट की फिजिकल की बात करते हैं तो फीमेल कैंडिडेट की फिजिकल में दोस्तों सोलह सौ मीटर की दौड़ है सेम, आठ मिनट मिलेंगे, दस फीट की लॉन्ग जंप है और तीन फीट की हाई जंप है, बाकी एज के हिसाब से इसमें बांटा गया है, ठीक है। बाकी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो हाइट रखी गई है मिनिमम वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखी गई है, ठीक है। और जो रिलैक्सेशन है वो दो सेंटीमीटर का है, यानी कि एक सौ पचपन, जो कुमाऊनी गढ़वाली लड़कियां हैं एक सौ पचपन सेंटीमीटर जिनकी हाइट है वो भर सकते हैं इस फॉर्म को, ठीक है। सेम लाइक एसएससी के नॉर्म्स रखे गए इसमें। बाकी एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह बता दिया दोस्तों आपको कहाँ पे करना है, एसएससी की वेबसाइट पे जाके आपको इस फॉर्म को अप्लाई करना है, ठीक है। बाकी पूरा ये notification पीडीएफ में शेयर कर रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए। टेलीग्राम अगर एप्लीकेशन पे जाते हो तो सर्च बार में जाके सर्च करना है आपने Devbhoomi Career Point, तो हमको आपको फ्री चैनल दिख जाएगा, ज्वाइन कर लेना है उसको, ठीक है। वहाँ पे पीडीएफ वगैरह ऐसे मैं भेजते रहता हूँ, तो पूरा ये notification वहाँ पे भेज दूंगा, देख लेना। बाकी डाउट क्वेरी होगी इसके संदर्भ में कुछ तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। So thank you for watching guys. फिर से बोल रहा हूँ, देखिए स्टेट गवर्नमेंट के भरोसे ना बैठे, जो भी फ्रेश कैंडिडेट हैं एटीन टू ट्वेंटी फाइव ज़रूर इस फॉर्म को अप्लाई करें, ठीक है। बाद में अच्छे प्रमोशन और अच्छे डिपार्टमेंटल एग्जाम होते हैं Delhi Police में भी, तो बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, ओके। और सेंट्रल पुलिस हुई हो अच्छे भत्ते हैं उसमें, तो भर लीजिएगा। तो बाकी कोई डाउट क्वेरी कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, okay guys. So thank you for watching, please do like and share. अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।